Hair fall, dandruff, hair घने नहीं होना, सबकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो में मिलने वाला है। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत easy and effective remedy share करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को कैसे बनाना है। हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Archana, welcome back to my channel. इसका जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है Ginger या अदरक। Ginger में पोटेशियम, मैग्नीशियम पाया जाता है जो आपके हेयर को जो होता है वो ग्रोथ करने में बहुत हेल्प करता है। और ये जो है ये आपके हेयर के जो फॉल, हेयर फॉल हो रहे हैं उसको भी रोकने में बहुत बेनिफिशियल होता है। Ginger में एंटीऑक्सीडेंट, हाई एंटीऑक्सीडेंट होता है जो क्या करता है कि अगर आपके बालों के जो शाइन ख़त्म हो गए हैं उसे शाइन वापस लाने में ये, ये काम करता है। Ginger आपके हेयर को थिक बनाएगा, आपके हेयर फॉल को भी रोकेगा। और Ginger के लिए तो ऐसा माना जाता है कि अगर किसी किसी के जो होते हैं सिर पे बिल्कुल बाल नहीं हैं, आगे से बिल्कुल बाल गिरने लग गए हैं, अगर ऐसे आपके बाल हैं और अचानक से बाल बहुत आगे से गिरने लग गए हैं, कहते हैं ना कि जो गंजे हो गए, आगे आगे से बाल गिर गए हैं, उनके हेयर भी वापस लाने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसका जो सेकेंड इंग्रेडिएंट है वो है Garlic. Garlic का यूज़ तो हेयर के लिए एंशिएंट टाइम से किया जा रहा है। Garlic जो होता है इसमें सल्फ़र पाया जाता है और सल्फ़र क्या करता है, केराटिन बनाने में हेल्प करता है और वो जो केराटिन होता है वो हमारे हेयर की ग्रोथ में मदद करता है। तो जो है Garlic जो है hair growth के लिए, डैंड्रफ के लिए और हेयर फॉल के लिए, तीनों के लिए बहुत ही बेस्ट है। तो आप इसमें फोर टू फाइव आप Garlic लेंगे। इसके बाद इसको भी वॉश करके पिल ऑफ कर लें। इसका जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है Aloveera. Aloveera जो होता है वो बहुत बेस्ट है। आपको फ्रेश Aloveera ही लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप चाहो तो मार्केट से ला के एक बार लाओगे तो आपको पता है Aloveera के प्लांट को इतना केयर करने की भी ज़रूरत नहीं होती है, उसका ग्रोथ बहुत फास्ट होता है। तो आप Aloveera यूज़ करोगे। Aloveera क्या करता है, आपके स्कैल्प में अगर कोई इन्फेक्शन है तो उसे दूर करता है, आपके हेयर को डीपली मॉइस्चर देता है, जिससे हेयर जो है वो आपके शाइन और सिल्की, सिल्की और शाइनी बनते हैं। तो आप Aloveera, और ये आपके बालों के ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा है, आपके बालों को लंबा बनाता है, आपके बालों को घना भी करेगा और हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो भी ये इससे दूर होती है। तो आप Aloveera को वॉश करके आप उसको जो साइड साइड के कांटे, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कैसे आपको इसका जेल निकालना है, जिन्होंने नहीं देखा मैं फिर से बता देती हूँ कि आपको Aloveera प्लांट लेना है, उसको वॉश करना है, उसके साइड साइड जो कांटे हैं उसे निकाल लेना है और उसके बाद किसी स्पून के हेल्प से या नाइफ़ के हेल्प से उसका जो जेल है वो निकाल लें।
अब इन सभी को, अब मुझे मतलब हमें इसका जूस चाहिए तो आप चाहो तो ग्राइंडर में ग्राइंड करके उसका जूस निकाल लो, नहीं तो आप ग्रेटर के हेल्प से Ginger को और Garlic को ग्रेटर के हेल्प से ग्रेट करके उसका जूस जो है वो निकाल लो और Aloveera जो है वो फ्रेश लेके ही इसमें अच्छे से मिक्स कर लें आप। अब आप सोचेंगे कि जो उसका जो वेस्ट बचा है और उसके बाद जूस निकाल लेंगे तो उसके बाद जो चीज़ उसकी जो बचती है, आप चाहें तो उसे फेंके नहीं। उसमें आप क्या कर सकते हैं कि ग्रीन टी जो पैकेट आता है उसको ला के, उसको डाल के ग्राइंड करके एज ए पैक भी यूज़ कर सकते हैं। आपने इसका जूस निकाल लिया, अब आपको क्या करना है मैं बताती हूँ। आप इसका जूस निकाल लोगे तो कुछ इस तरह से आपको ये दिखाई देगा। जूस निकालने के बाद आपको इसमें आपको एक चौथाई, वन फोर्थ, बिल्कुल थोड़ा सा आपको काली मिर्च इसमें ऐड करना है। देखिए काली मिर्च जो होता है वो हमारे हेयर, वो क्या करता है कि ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करता है। और मैंने पहले भी बताया था कि जब जब ब्लड फ्लो होगा तो वहाँ का जो जो हेयर का ग्रोथ है वो सुपर फास्ट होगा और हेयर फॉल भी कम होगा। तो इसमें आपको वन फोर्थ जो है वो काली मिर्च इसमें ऐड करना है। काली मिर्च ऐड करने के बाद इसमें इस टाइम विंटर है तो कोकोनट ऑयल जम जाता है, लेकिन आप चाहें तो मेल्ट करके इसमें वन स्पून आप कोकोनट ऑयल डालें, लेकिन मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल नहीं डाल रही हूँ, मैं इसमें Olive oil यूज़ करूँगी। इसमें आपको वन स्पून जो है, देखिए अगर आपको सच में हेयर की ग्रोथ करनी है, हेयर फॉल को रोकना है, तो जो जो मैं बताई हूँ वो प्लीज़ वो वो इंग्रेडिएंट ज़रूर आप यूज़ करें। तो आप इसमें आप वन स्पून जो है इसमें Olive oil इसमें ऐड कर देंगे। Olive oil के बाद आप castor oil यूज़ करें। castor oil आपका ऑर्गेनिक ही होना चाहिए, क्योंकि castor oil आजकल बहुत मार्केट में लोग डुप्लीकेट बेचते हैं, तो फिर उसका जो है वो साइड इफ़ेक्ट होने लगता है। तो आप हेयर के लिए आप हमेशा ऑर्गेनिक castor oil का ही यूज़ करें। आप वन स्पून जो इसमें castor oil ऐड करेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स करना है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको अपने हेयर पे कैसे लगाना है। देखिए सबसे पहले आप क्या करोगे, अपने जो मैंने इस पिछले वीडियो में जो ऑयल बताया था उससे, उस ऑयल से आप अपने हेयर की मसाज करेंगे। हेयर मसाज करने के बाद आप उसे ओवरनाइट छोड़ देंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग आप जब वॉश करने जाओगे हेयर, उसके वन आवर या टू आवर पहले आपको ये जो है इसको फ्रेश बनाना, स्टोर करके नहीं रखना है। आप इसको लोगे, या तो आपने स्प्रे बॉटल में भर लिया, स्प्रे बॉटल से स्प्रे कर करके हल्के हल्के जो है ऐसे ऐसे आपको सेवन टू टेन मिनट्स तक मसाज करना है, नहीं तो कॉटन की हेल्प से अपने स्कैल्प में लगाना है। इसको बहुत अच्छे से अपने स्कैल्प में लगाना है। एक एक बाल जो है आपके एक एक बाल मतलब अपने हेयर को ऐसे ऐसे हटा के बिल्कुल पार्टीशन कर करके एक एक जगह आपका, ये पूरी जगह आपका लग जाना चाहिए। और मैं और यहाँ के जो बाल कम होते हैं ना तो दिखने में अच्छे नहीं लगते हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा लगाओ और वन आवर या टू आवर के बाद जो है वो आप वॉश कर दो।
अब इसको लगाना कितनी टाइम है, आपको इसको वीक में बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहे हैं तो वीक में थ्री टाइम्स आपको लगाना है। अगर hair growth भी होगा, हेयर फॉल भी जाएगा, दोनों होगा इससे। तो आप इसको थ्री टाइम्स लगाओ और उसके बाद जो है आप किसी शैम्पू से वॉश कर दो। ये लगाना है। और जो मैंने ये थम नेल रब वाला एक्सरसाइज बताया है वो तो करना ही करना है आपको। अब आप सोचोगे कि हमने थ्री टाइम्स लगाया या हमें वीक में थ्री टाइम्स लगाना है तो फिर हम तो शैम्पू करेंगे, शैम्पू हमारे बालों को नुकसान करता है। तो आप हर्बल यूज़ करें। अगर आपको लगता है कि आपको कहीं बाहर नहीं जाना है, आपको घर में ही रहना है, तो आप घर से, क्योंकि आजकल तो ये बहुत जगह हो गया है कि वर्क फ्रॉम होम है, तो आप क्या कर सकते हो कि इसको लगा के आप नॉर्मल वाटर से वॉश करके छोड़ दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो और ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन किसी को लगता है कि बार बार शैम्पू करने से हमारा हेयर जो है वो बहुत नुकसान हो जाएगा, तो क्या करो कि वीक में वन टाइम आप करो शैम्पू और टाइम आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लो। अगर आपको बाहर जाना है तब तो करना ही पड़ेगा वॉश, क्योंकि फिर वो ऑयल लगा हेयर अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन अगर नहीं करना है तो आप ऐसे आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लें। इसको लगाएं, ये बहुत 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 इफ़ेक्टिव है। और प्लीज़ आप लोग मुझे यूट्यूब पे कमेंट करके बताया करिए कि आपको कैसा लगा भी होते, क्योंकि आप लोग पर्सनल मैसेज करते हो तो कभी-कभी क्या होता है कि इतने मैसेज होते हैं तो मैं रिप्लाई करना इतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो अगर आपको लगता है कुछ पूछना है या कुछ जानना है तो प्लीज़ मुझे यूट्यूब पे ही कमेंट करके आप लोग बताया करें। तो आप इसको लगाएं और इसका पूरा बेनिफिट मिलेगा, इसकी गारंटी मैं लेती हूँ, क्योंकि मुझे ये रेमेडी जो है, मेरी सभी रेमेडी में मेरी ये रेमेडी जो है वो बहुत फेवरेट है। लेकिन जो जो मैंने बताया है वो सारा इंग्रेडिएंट जो है इसमें यूज़ होना चाहिए। और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर दे दे मेरे वीडियो को, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसके साथ ही एक बेल आइकन भी होगा उसे भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।